असली आतंकबादी नरेन मोदी अमिस्सा है और ये योगी आदित नाती है भारतिय जनता पाटी की सरकार ने मरवाने का काम किया है दो महिने बाद बिहार में चुनाव है फिर से देविंदर सिंग को सारजनिक ब्यान कराईए क्योंकि सैना की लास के उपर भोट कैसे मांगा जाता ये कोई मोदी से सीखे आतंकियों के साथ पकड़ाया तो उसका बेल कैसे हो गया फुल्वामा हमला का मास्टर माइंड देविंदर सिंग का बेल हो गया है आखिर सोचिये कुछ महिने के अंदर उसका बेल हो जाता है आखिर क्यों बेल हुआ फुल्वामा हमला किसने कराया भारतिय जनता पार्टी की सरकार बनाने के लिए मास्टर माइंड एक प्लानिंग के तहत फुल्वामा हमला कराया गया था और देविंदर सिंग का बेल हो जाना इस बात का परमान है के ये हमला भारतिय जनता पार्टी ने करवाया था नरेंद मोदी और अमिस्सा ने कराया था ये जीता जागता परमान है किसी परमान की आवसकता नहीं है ये सबसे बड़ा परमान है के देविंदर सिंग का बेल हो जाना और आसानी से बेल हो जाना ये जीता जागता एक परमान है क्योंकि दिल्ली के अंदर बम स्पोर्ट कराने के लिए देविंदर सिंग के गाड़ी के अंदर दो आतंकी के साथ पकड़ा गया था देविंदर सिंग डीएसपी फुल्मामा हमले के समय में डीएसपी वही का था पंजाब का ये जमुकस्मीर का तो आप समझ लिए कौन है असली देश का गड़ार आप समझ सकते हैं देश का गड़ार नरेंद मोदी है देश का गड़ार अमित्सा है देश का गड़ार योगी आदितन नाथ है ये तीन ब अशर्ज लग रहा होगा मैं क्या बोल रहा हूं लेकिन यह पर्मान है यह जीता जागता पर्मान है देविंदर सिंग का बेल हो जाना जदी नहीं है तो खुली चुनावती दे रहा हूं मोदी जी देविंदर सिंग को सारजनिक ब्यान कराईए मीडिया के अंदर सारजनिक ब्यान कराईए कि किसका हाथ था देश की जनता जानना चाहती है कि हमारे 40 जवान जो सहीद हुए थे उसका मास्टर माइंड कौन था और देविंदर सिंग जब पकड़ाया आतंकियों के साथ पकड़ाया तो उसका बेल कैसे हो गया इसका मतलब कुछ तो खिचड़ी है अंदर से पक रही है खिचड़ी और दिल्ली में दंग जब दो आतंकियों के साथ देविंदर सिंग पकड़ाया तो दिल्ली में भी बम स्पोर्ट करने की एक साजिश थी चुनाओ जीतने के लिए और अब बिहार में चुनाओ है दो महिने बाद बिहार में चुनाओ है फिर से हमारे देश की सेना को भारतिय जनता पाटी की सरकार ने मरवाने का काम किया है क्योंकि सेना की लास के उपर भोट कैसे मांगा जाता है यह कोई मोधी से सीखे, नरेन मोधी से सीखे, याद है न फुलमामा हमला, कि अगले ही दिन राजिस्थान की रैली में परधान मंत्री ने कहा था, मैं मेरे फ़स्ट टाइम बोटलों से क्या इन सहीदों के नाम पे बोट मिल सकता है क्या, ये है देश का परधान मंत्री का चाल चलित्र ये समझे हमारा देश हमारे देश के नागरी हमारे बीर जवान को सहीद कर दिया जाता है भारत देश में चुनाओ जीतने के लिए चुनाओ जीतने के लिए कितना घटिया किसम का परधान मंत्री है हमारे देश में जो चुनाओ जीतने के लिए सैना को मरबाने का काम करता है याद है मैं जान रहा हूँ मैं क्या बोल रहा हूँ और वो कुछ अंधभक्त बोलते हैं कभी आतंकी का पुतला जला और भाया मैं आतंका ही पुतला जलाता हूँ आतंकबादी का ही पुतला जलाता हूँ असली आतंकबादी नरेन मोदी अमीसा है और ये योगिया इतना थी है अभी समझोगे मेरी बात पुछ सालों में समझोगे लेकिन समझोगे कि धनेश्वर महतो सत बोल रहा था और तुम गल्द थे मैं बहुत बड़ी बात बोल रहा हूँ भारत में दूसरे किसी नेता में वो सास नहीं है सच बोलने का क्योंकि वो लाल्ची है उनको सत्ता से प्रेम है कुर्शी से प्रेम है धनेश्वर महतो को सिरफ अपने देश से प्रेम है अपने देश के नागरिक से प्रेम है मैं मरने से नहीं डरता मोदी जी मैं जेल जाने से नहीं डरता हूँ मैं सत बोलता हूँ बहुत कड़ी होती है मैंने कसम खाई है कि भारतिय जनता पार्टी भारत मुक्त करना है ये मेरी सौगंध है आपने कॉंग्रेस मुक्त करने की भारत कही थी और मैं भारतिय जनता पार्टी को मुक्त करना चाहता हूं भारत से क्योंकि ये असली देश-द्रोही पार्टी है यह आतंग फैलाती है, यह हिंदू मुसल्मान को लड़बा के भोट लेती है, यह देश का सत्या नास करके भोट लेती है